हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके भी Exam Clash हो रहे हैं तो ऐसे में आपको क्या करना है। जैसा कि आप जानते हैं कि IGNOU ने 20 फरवरी को अपनी टेंटेटिव डेट शीट जारी की है जून 2024 Exam के लिए। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके Exam Clash हो रहे हैं, यानी कि एक दिन में उनके दो Exam हैं एक ही टाइम पर। तो ऐसे में अगर आपके भी Exam Clash हो रहे हैं तो ऐसे में आपको क्या करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर IGNOU ने आपको क्या बताया है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आपके Exam Clash होते हैं, the clash of exam date session will not be considered in the following cases. अगर आपके यहाँ पर जो Exam है वो यहाँ पर क्लैश हो रहे हैं, पर ये जो कंडीशन है यहाँ पर दी गई, जैसा कि यहाँ लिखा है, अगर आपके ग्रुप वन से ग्रुप सिक्स तक के पेपर हैं तो यहाँ पर वो क्लैश नहीं माने जाएंगे अगर वो सेम डेट और सेम टाइम पर है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है the course are backlog course, अगर वो किसी दूसरे ईयर का बैकलॉग का सब्जेक्ट है जब भी वो क्लैश नहीं माना जाएगा। इसके बाद the course are from different program, अगर वो किसी दूसरे प्रोग्राम का कोर्स है और सेम डेट सेम टाइम पे है जब भी वो क्लैश नहीं माना जाएगा। In MP program course from different specialization, और एमपी प्रोग्राम में डिफरेंट स्पेशलाइजेशन का अगर कोर्स है जब भी वो क्लैश नहीं माना जाएगा। यानी कि अगर आपका कोई पेपर क्लैश है और अगर वो आपका पेपर क्लैश हो रहा है पर वो पिछले ईयर का पेपर है, बैकलॉग का सब्जेक्ट है, सेम डेट सेम टाइम पर है, तो वो चेंज नहीं होगा। या फिर अगर आप दो प्रोग्राम एक साथ कर रहे हैं जब वो पेपर क्लैश हो रहा है तो वो भी चेंज नहीं होगा। या एमपी प्रोग्राम है, एमपी प्रोग्राम में आपको अगर यहाँ पर अलग-अलग स्पेशलाइजेशन दिया है, अगर वो सब्जेक्ट भी आपका क्लैश हो रहा है तो वो भी चेंज नहीं होगा। और अगर आपका ग्रुप वन से ग्रुप सिक्स के पेपर हैं, सबसे ऊपर यहाँ पर ग्रुप वन से ग्रुप सिक्स के पेपर दिए गए, ये भी चेंज नहीं होंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि पॉइंट नंबर थ्री, सिक्स और सेवन के अलावा डेट शीट में किसी भी अन्य प्रकार की त्रुटि संशोधन हेतु विद्यार्थी निम्नलिखित फॉर्मेट और ईमेल पर सूचना अट्ठाईस दो दो हज़ार चौबीस तक अवश्य प्रदान करें। इसके बाद किसी बदलाव के अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा। तो अगर आपके जो तो अगर आपके जो Exam Clash हो रहे हैं तो यहाँ पर इसके लिए आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ पर date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in यहाँ पर आपको मेल करना है। मेल करने के लिए सिंपली आपको जो सब्जेक्ट है आपका, इनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम और कोर्स कोड कौन सा है, कौन से सेशन और डेट में वो, यानी कि मॉर्निंग या इवनिंग या और किस डेट में हो रहा है, कब वो क्लास हो रहा है, वो यहाँ पर आपको बताना है। ऐसे आप यहाँ पर मेल कर सकते हैं और IGNOU को बता सकते हैं कि आपका जो पेपर है ये क्लैश हो रहा है। देन आपकी ये जो टेंटेटिव डेट सीट है आपकी अभी ये दो से तीन बार, ये लगभग कम से कम अभी बहुत बार अपडेट की जाएगी, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो मेल डालेंगे, जिसकी वजह से IGNOU अभी कई बार डेट चेंज करेगा, क्योंकि अभी इसमें बहुत सारे चेंजेस होने हैं। इसलिए अगर आप भी अपने Exam की डेट चेंज करवाना चाहते हैं, अगर आपके Exam Clash हो रहे हैं, ये जो यहाँ पर कंडीशन दी गई है, इसके अलावा अगर आपके Exam चेंज, अगर आपके Exam जो है वो क्लैश हो रहे हैं तो यहाँ पर आप इसके लिए यहाँ पर IGNOU को मेल कर सकते हैं date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in पर। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।